हेलो दोस्तों 25 फीट बाई 35 फीट का एक east facing plan के बारे में डिस्कस करने वाले हैं आज। 875 टोटल एरिया होने वाला है इसका। यहाँ पे आपको टू बी एच के मिल जा रहा है। यहाँ पे आप लोगों के साथ डिस्कशन करेंगे column positions, wall size, room dimensions, हर एक चीज़ बारीकी से आप लोगों को अच्छे से समझाया जाएगा। इंटीरियर इंटीरियर पे भी थोड़ा ध्यान दिया गया है, तो आप देख सकते हैं, थोड़ा बहुत यहाँ पे नॉलेज ले सकते हैं। तो वीडियो बहुत अच्छा बनने वाला है, वीडियो को एंड तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ प्रणब चौधरी, Civil Pathshala में सभी को स्वागत है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे देख रहे हैं बिल्डिंग का outer line and inner line cover किया गया है। बिल्डिंग का जो फेस है east facing ये प्लॉट है। बिल्टअप एरिया जो है हम लोग का फ्रंट साइड ईस्ट में दिया गया है। हम लोग नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से एंट्री रखे हैं, जिसका पोर्च में भी फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग को पोर्च मिलेगा, then porch से ही एंटर हम लोग को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम लोग को पोर्च मिल जा रहा है। ओके, पोर्च का जो साइज़ है फ्रेंड्स 12 फीट बाई 12 फीट दिया गया है। लेंथ में भी 12 फीट, विड्थ में भी 12 फीट। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं 25 बाई 35। ओके, ये हो गया 25, ये हो गया 35। ओके फ्रेंड्स, इसके बाद देख लेते हैं जो एंट्री है हम लोगों का कुछ इस तरीके का यहाँ पे रहेगा। ये है मेन डोर। ओके, ये जो है पोर्च का एरिया है, ये ग्राउंड लेवल में किया गया है। एंड रूम्स में जाने के लिए हम लोग थोड़ा अप रखे हैं, दो स्टीयर यहाँ पे प्रोवाइड किए हैं ग्राउंड लेवल से प्लिंथ लेवल हाई करने के लिए। तो आप देख सकते हैं मेन एंट्री से जाते ही हम लोग को मिल रहेगा एक drawing area. Okay, drawing area का जो साइज़ होगा फ्रेंड्स 12 फीट बाई 15 फीट देख सकते हैं। 12 फीट बाई 15 फीट लेंथ में मिलेगा 12 फीट एंड विड्थ में मिलेगा 15 फीट। टोटल यहाँ पे टू डी में किया गया है इंटीरियर। यहाँ पे सोफ़ा वगैरह प्रोवाइड किया गया है एंड यहाँ पे एक टीवी वगैरह प्रोवाइड किया गया है, देख सकते हैं आप। प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे विंडो मिलेगा एक। ओके, एंड इसके बाद हम लोग चले आएंगे, देखिए इस वाला पोर्शन पे यहाँ पे स्टेयर मिल जा रहा है। ओके, स्टेयर में जो अप करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ से हम लोग अप करेंगे, then यहाँ पे लैंडिंग मिलेगा, then up करके हम लोग फर्स्ट फ्लोर में पहुँच जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं स्टेयर का जो लैंडिंग ले, मतलब लेंथ है ये थ्री फीट सिक्स इंची प्रोवाइड किया गया है। एंड यहाँ से जितना हम लोग अप करेंगे फर्स्ट लैंडिंग में पहुँच जाएंगे। यहाँ पे जितना ट्रेड प्रोवाइड किया गया है टेन इंची का हम लोग ट्रेड प्रोवाइड किए हैं। तो यहाँ पे राइस भी प्रोवाइड किए हैं सिक्स इंची का। टोटल यहाँ पे हम लोग राइस प्रोवाइड किए हैं ट्वेंटी पीस, क्योंकि ग्राउंड लेवल से हम लोग फर्स्ट फ्लोर में आने के लिए हम लोग को यहाँ पे 120 इंची कवर करना पड़ता है, क्योंकि हम लोग फ्लोर टू फ्लोर हाइट रखे हैं 10 फीट, तो इसीलिए हम लोग राइस प्रोवाइड किए हैं सिक्स इंची। ओके, देन यहाँ पे हम लोगों को एक लैंडिंग मिलेगा। लैंडिंग का जो साइज़ होगा सेवन फीट आपको लैंडिंग का साइज़ मिलेगा एंड थ्री फीट सिक्स इंची यहाँ पे मिलेगा लैंडिंग का विड्थ। ओके, ये वाला पोर्शन से हम लोग यहाँ पे जो एरिया है सेवन फीट सिक्स इंची हम लोग का कवर किया गया है। एंड यहाँ पे तो बता ही चुके हैं थ्री फीट सिक्स इंच। तो टोटल हम लोग का कितना एरिया ले रहा है ये स्टेयर तो आपको समझ में आया होगा। प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे विंडो प्रोवाइड किया गया है डब्ल्यू वन, ठीक है। एक यहाँ पे कॉमन टॉयलेट का बाथ प्रोवाइड किया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे common toilet cum bath provide किया गया है। ओके, इसका जो साइज़ होगा फ्रेंड्स फोर फीट सिक्स इंची इसका लेंथ है मिलेगा आपको एंड सिक्स फीट सिक्स इंची आपको इसका विड्थ मिलेगा। ओके, प्रॉपर आपको इस टॉयलेट में आने के लिए एक डोर मिलेगा जिसका नाम होगा friends D one. Okay, proper ventilations यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ओके, एंड आप देख सकते हैं फर्स्ट जो बेडरूम है टू बी एच के आपको बता चुका हूँ। फर्स्ट जो यहाँ पे बेडरूम आपको प्रोवाइड किया गया है देख सकते हैं प्रॉपर इंटीरियर किया गया है इस बेडरूम में। ओके, बेडरूम में आपको एक यहाँ पे मिल जाएगा, आपको यहाँ पे एक बेड मिलेगा and proper dressing and store area भी मिल जाएगा, आप देख सकते हैं अच्छे से। बेडरूम में आने के लिए आपको एक डी टू का डोर मिलेगा। ओके, एंड यहाँ पे एक डब्लू विंडो मिल जा रहा है। एंड इसका जो साइज़ होगा फ्रेंड्स 11 फीट सिक्स इंची मिलेगा इसका लेंथ आपको एंड विड्थ मिलेगा टेन इंची, सॉरी टेन फीट सिक्स इंची। ओके, छोटा सा एक रूम प्रोवाइड किया गया है यहाँ पे, छोटा आप नहीं बोल सकते क्योंकि साढ़े ग्यारह बाई साढ़े दस फीट का है। एंड नेक्स्ट जो यहाँ पे और एक बेडरूम आपको प्रोवाइड किया गया है, आप देख सकते हैं इसमें भी इंटीरियर का ध्यान रखा गया है, पूरा सेल्फ वगैरह ड्रेसिंग वगैरह एंड बेड वगैरह प्रोवाइड किया गया है, डोर दिया गया है यहाँ पे एंड प्रॉपर वेंटिलेशंस दिया गया है। ओके फ्रेंड्स, एंड यहाँ पे देखिए साउथ ईस्ट कॉर्नर पे एक किचन कम डाइनिंग प्रोवाइड किया गया है।
आप देख सकते हैं किचन कम डाइनिंग यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, हर एक चीज़ दिया गया है, आप समझ पा रहे होंगे। यहाँ पे एक फ्रिज प्रोवाइड किया गया है, देन यहाँ पे एक डाइनिंग टेबल प्रोवाइड किया गया है, बर्नर सिंक वगैरह प्रोवाइड किया गया है। इसका जो साइज़ होगा 11 फीट 6 इंची लेंथ में मिलेगा एंड 11 फीट 6 इंची विड्थ में मिलेगा। तो स्क्वायर एक किचन है, साइज़ भी बहुत सही दिया गया है, आप देख सकते हैं। प्रॉपर वेंटिलेशन यहाँ पे मिलेगा। ओके, विंडो प्रोवाइड किया गया है। ओके, तो मेरे हिसाब से सारा कुछ आप लोगों को नॉलेज दे पाया। यहाँ पे जितना सारा आउटर एंड इनर वॉल आप देख रहे हैं सब 6 इंची प्रोवाइड किया गया है। ओके, यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ outer and inner wall 6 इंची। ओके फ्रेंड्स, अभी हम लोग देख लेते हैं कि डोर एंड विंडो का साइज़ कितना प्रोवाइड किया गया है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे डी सॉरी यहाँ पे एम डी प्रोवाइड किया गया है जो कि मेन डोर होगा। ये 4 फीट बाई 7 फीट का होगा। इसके बाद जो डी आया है, डी नहीं डी वन आया है, यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है जो कि है ढाई फीट बाई 7 फीट। इसके बाद डी टू प्रोवाइड किया गया है जो कि किचन एंड बेडरूम में प्रोवाइड किया गया है 3 फीट बाई 4 फीट का। ओके <coughs> सॉरी, इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जितना सारा window ventilations and W one, मतलब डब्लू डब्लू वन, डब्लू जो प्रोवाइड किया गया है 5 फीट बाई 4 फीट का प्रोवाइड किया गया है, ventilations 2 feet by 1 feet का प्रोवाइड किया गया है एंड डब्लू वन जो किचन में प्रोवाइड किया गया है 4 फीट बाई 1 फीट का प्रोवाइड किया गया है। आप देख सकते हैं अच्छे से। ग्राउंड फ्लोर प्लान डिस्कस कर रहे हैं आप लोगों के साथ। ओनली ग्राउंड फ्लोर ही आप लोग अभी जान पाएंगे। इसका अगर फर्स्ट फ्लोर चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, फर्स्ट फ्लोर का प्लान भी आप लोगों के साथ मैं डिस्कशन करूंगा। अगर ये प्लान पसंद आ रहा है तो ज़रूर कमेंट कीजिए। एंड इसका फ्रेंड पीडीएफ आप लोगों को मिल, मिलेगा मेरा वेबसाइट पे Civil Pathshala डॉट कॉम, वहाँ पे जाके आप आराम से ले सकते हैं। इसका पीडीएफ फ्री में आपको मिल जाएगा, वहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। एंड ब्रीफली नॉलेज भी किया हुआ रहेगा तो आप वहाँ पे अच्छे से नॉलेज ले सकते हैं फ्रेंड्स। अभी हम लोग इसका कलम पोजीशन, कलम पोजीशंस मेजर करेंगे, कलम कहाँ पे देने वाला है हम लोग। तो अगर आप अगर सिविल इंजीनियर हैं तो कलम पोजीशंस जानना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पे हम लोग थोड़ा बहुत कलम पोजीशंस देने वाले हैं। आप लोगों को कैसा लग रहा है आप मुझे बता सकते हैं। ये प्लान अगर अच्छा लग रहा है तो फिर इनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए एंड ऐसे ही <clears throat> प्यार देते रहिए। यहाँ पे हम लोग कलम पोजीशंस कुछ इस तरीके का प्रोवाइड करने वाले हैं। देखिए टोटल यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, यहाँ पे एक कलम होगा 4 4 8।
Nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Okay, fourteen piece हम लोग कलम प्रोवाइड करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर्टीन पीस कलम यहाँ पे हम लोग प्रोवाइड करेंगे। कलम साइज़ होगा फ्रेंड्स टेन इंची बाई फिफ्टीन इंची, टेन इंची बाई फिफ्टीन इंची हम लोग कलम साइज़ प्रोवाइड करेंगे। एंड फुटिंग साइज़ जो होगा five feet by five feet, मतलब सब स्ट्रक्चर में जो five feet by five feet का फुटिंग देंगे वो five feet by five feet रहेगा। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है ये प्लान कैसा लग रहा है, ये प्लान आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा तो फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए एंड ऐसे ही प्यार देते रहिए। एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं Facebook, Instagram, Telegram and Twitter पे, तो ज़रूर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप ज़रूर जाए एंड हर एक पेज में जा सकते हैं, वहाँ पे फॉलो भी कर सकते हैं। डेली हम लोग अपडेट करते रहते हैं तो आप लोगों को ब्रीफली नॉलेज मिलता रहेगा। तो आज के लिए इतना ही friends, thank you very much. And जो लास्ट में है इसका कॉस्टिंग मैं आप लोगों को बताना भूल गया। इसका east facing प्लॉट है, ये टोटल एरिया है 875 स्क्वायर फीट। ओके, 875 स्क्वायर फीट में आपको ये खर्चा पड़ जाएगा 10.5 लैक्स। ओके, क्योंकि थंबनेल में आप देख चुके हैं 10.5 लैक्स एंड यहाँ पे अगर आपको नहीं बोला गया है तो आप भी थोड़ा आ, ये होंगे, इसीलिए मैं टेन पॉइंट इसका कॉस्टिंग बता दिया कि कितना ग्राउंड फ्लोर बनाने में कितना खर्चा आएगा। इसमें इंटीरियर जोड़ा नहीं, नहीं गया है तो आप इंटीरियर को साइड में रख दीजिए, ओनली आपको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन पार्ट में ध्यान देना है। तो 10.5 लैक्स में इसका घर आराम से बन जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही।